तो लीजिए, जो भी कांवरिया भाई बंधु बोल रहे थे क्या इस बार झारखंड में महीन बालू बिछेगा या नहीं kawariya path में, तो देखिए kawariya path में जो है महीन बालू बिछने वाला है, जिस कारण से बालू डंप करके रखा गया है। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है बालू डंप करके रखा गया है। तो आगे क्या कुछ होने वाला है चलिए सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। अभी हम हैं बिहार और झारखंड के दुम्मा बॉर्डर पर। जी हाँ, ये है kawariya path का दुम्मा बॉर्डर और इसी रास्ते से सभी कांवरिये sultanganj से गंगा जल भरकर उधर बिहार से आते हैं और ये गेट क्रॉस करने के बाद वो झारखंड में प्रवेश करते हैं, बाबा की नगरी देवघर में प्रवेश करते हैं। इधर जो है मंच वगैरह बना हुआ रहता है जहाँ पर सांस्कृतिक कार्यक्रम होता है, भजन कीर्तन होता है और सभी कांवरिये यहाँ पर झूमते हैं, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया पहले जब मैं यहाँ पर आया हुआ था। और ये जो है यहाँ पर जो है पुलिस का रहने का व्यवस्था होता है, यहाँ पर जो है पुलिस स्थायी जो है और स्थायी केंद्र बनता है। देख सकते हैं यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है। तो प्रशासन के जवान यहाँ पर रहते हैं। और इधर जो आप देख रहे हैं पूरे में इधर जो है दुकानें लगी हुई रहती है, पूरे में दुकान सजा हुआ रहता है। और अब जो है यहाँ पर बालू कुछ ही दिनों से बिछेगा। ये जो आप महीन बालू देख रहे हैं, जो कि आप लोग बोल रहे थे, जो ये जो है गंगा जी का जो बालू रहता महीन वाला, ये बालू इस बार भी बिछेगा या नहीं? जी हाँ, इस बार भी यही बालू बिछेगा पूरे kawariya path में। और मैं अभी झारखंड की तैयारी आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं सामने के तरफ आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर जो है बालू डंप करके रखा गया है। पिछले साल भी उसी प्रकार का हुआ था, बालू जो है एक जगह पर डंप करके रखा गया था, उसके बाद वहाँ से ट्रैक्टर के द्वारा ले जाकर पूरे kawariya path में बिछाया जा रहा था। इस बार जो है झारखंड के लिए जो है बालू यहाँ पर डंप किया गया है। चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये सब जगह को भी आप देखिए, सावन के समय कैसा रहता है यहाँ पर नज़ारा। चलिए एक बार और आपके यादों को ताज़ा कर देते हैं। देख लीजिए ऐसा कुछ नज़ारा रहता है सावन के समय, जो कि अभी आप देख रहे हैं। तो देखा आपने, हमने आपको दिखाया सावन के समय कैसा यहाँ पर रहता है। और ये देखिए यहाँ पर जो है बालू गिर चुका है, देख सकते हैं। मैं आप लोगों को धीरे धीरे एकदम नज़दीक लेकर आ रहा हूँ और मेरे साथ जो है छोटू है जो कि कैमरा कर रहा है अभी। और ये देखिए ये बालू जो है गंगा जी का ही बालू है जो कि यहाँ पर गिर चुका है। आप देख सकते हैं कितने ट्रकों से लाकर यहाँ पर बालू डंप किया गया है। यही बालू जो है धीरे धीरे पूरे kawariya path में बिछाया जाएगा। देख लीजिए मैं आपको पूरा दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं इस प्रकार से जो है पूरे में जो है बालू यहाँ पर गिरा कर रखा गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है बालू गिरा कर रखा गया है। और ये जो है वही बालू है, आप देख लीजिए यहाँ पर मैं बोलूँगा छोटू को जो है एकदम जूम करके दिखाएगा। ये वही महीन वाला बालू है जिसकी चर्चा सभी कांवरिये बंधु कहते हैं। जो है यही बालू बिछने से अच्छा रहेगा। इस बालू पर क्या होता है, सभी कांवरियों को चलने में जो है सुविधा होता है। देख सकते हैं किस प्रकार का जो है ये बालू है, एकदम मिट्टी जैसा रहता है और कांवरियों को पैर में भी तकलीफ नहीं होता इस बालू पर। तो ये बालू जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरे में जो है डंप करके रखा गया है। छोटू को बोलूँगा एक बार मैं पूरा दिखाने के लिए, देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है आगे तक इस प्रकार से बालू यहाँ पर रखा गया है। और अभी सावन मेले में जो है समय है तो कुछ दिन बाद से बालू यहाँ से ट्रैक्टर के माध्यम से लेकर जाएंगे पूरे में, इधर से इधर जो है झारखंड की तरफ जो है पूरे में ये बालू झारखंड में बिछने वाला है। और बिहार में जो है अभी बालू नहीं गिरा है। मैं अभी गया हुआ था godiyari_nadi तक, तो वहाँ तक मैं देख कर आया हूँ, वहाँ तक मैं जो है बालू कहीं डंप नहीं हुआ है। तो जैसे ही उधर भी बालू गिरेगा वहाँ का भी मैं वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा। और इधर जो आप देख रहे हैं ये दुम्मा बॉर्डर के पास जो है आपको यहाँ पर बहुत सारा शौचालय भी देखने को मिलेगा। और यहाँ से जब आप आगे जाइएगा एक गेट देखने को मिलेगा और उसके बाद जो है वहाँ पर जो है दस गेट काउंटर बना हुआ रहता है जहाँ पर सभी कांवरियों की गिनती होती है। वो भी वीडियो मैंने आप लोगों को दिखाया था। तो जो भी भाई बंधु कमेंट कर रहे थे तो बालू कब से बिछेगा और इस बार क्या महीन बालू बिछेगा या नहीं बिछेगा, तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पर सामने आपका जो है प्रूफ रखा हुआ है। इस बार भी सभी कांवरियों को राहत मिलने वाली है, उनके पैरों को राहत मिलेगा। सबके लिए जो है महीन बालू इस बार भी kawariya path में बिछेगा। बिहार में तो बिछता ही है, झारखंड में भी पिछले साल से ये बालू बिछना प्रारंभ हो चुका है, क्योंकि उससे पहले बहुत सारे कांवरिया भाई बंधुओं ने शिकायत किया था उस समय के डीसी महोदय से। उसके बाद से जो है मोटा वाला बालू को हटा दिया गया और ये महीन बालू जो है बिछाने का सिलसिला चालू हुआ। तो पिछले साल जो है जिस प्रकार से आप देख रहे हैं kawariya path में महीन बालू जो है बिछा हुआ है, इसी प्रकार से इस बार भी ये जो है महीन बालू बिछने वाला है kawariya path में। तो मैं आप लोगों को kawariya path का हर एक जो है अपडेट देता हूँ, जो भी काम होता है वो तुरंत मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इसलिए मैं बोलता हूँ जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो ज्वाइन बटन पर ज्वाइन करके मेरे चैनल का मेंबर बन जाइए, तो आपको सारा वीडियो तुरंत मिलेगा। और इस वीडियो को आप और भी कांवरिया भाई बंधुओं तक शेयर कीजिए, तो साथ ही जो भी बाबा धाम आते हैं उन तक शेयर कीजिए। सावन मेले में जो बाबा के यहाँ दर्शन करने के लिए आते हैं उन तक शेयर कीजिए, ताकि उनको पता चले क्या कुछ नया व्यवस्था हो रहा है इस बार और क्या कुछ नया व्यवस्था जो है कांवरिया भाई बंधुओं को मिलेगा इस बार। और इस बार भी उन लोगों को पैरों को राहत के लिए इस प्रकार से बालू डंप कर दिया गया है। कुछ ही दिनों में बालू जो है बिछेगा, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊँगा किस प्रकार जो है kawariya path बन रहा है। तो जैसे भी जो भी काम होगा ये सारा यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं और एक नए जानकारी के साथ। तो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Facebook Instagram पर देख रहे हैं तो वहाँ पर लाइक फॉलो शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं। हर हर महादेव, जय बाबा बैद्यनाथ।